नज़र को बदलो तो नज़ारे बदल जाते हैं, सोच को बदलो तो सितारे बदल जाते हैं। कश्तियाँ बदलने की ज़रूरत नहीं, दिशाओं को बदलो, किनारे खुद ब खुद बदल जाते हैं। Hello everyone and welcome to launching goodness. First January new year पे हम बहुत सारे रेजोल्यूशंस लेते हैं, लेकिन जनवरी ही ख़त्म होते होते वो रेजोल्यूशंस कहाँ जाते हैं पता नहीं। It's okay, अभी भी बहुत देर नहीं हुई है। We have eleven months in hand, we can change a lot, but with a positive attitude and the right approach. And that is why today I'm going to speak on gratitude journaling, because शुक्र वाली ज़िंदगी जीना ही सारा सोल्यूशन है। आज के एंग्जाइटी और डिप्रेशन हर घर की आम बात हो गई है। न्यूज़ में हम कई बार सुन लेते हैं कि किसी के ब्रेकअप होने से उसने सुसाइड कर लिया। बेसिकली जब हम एंग्जाइटी या डिप्रेशन में होते हैं तो हम उस मक्खी के जैसे होते हैं जो पूरे अच्छे भले शरीर को नहीं देखता, बस सिर्फ उस ज़ख्म को देखता है और उसी के पास मंडराता है। gratitudejournaling इसी पे काम करता है और आपके माइंड को ये एक तरह का एक मेंटल एक्सरसाइज देता है कि आपको आपकी पॉजिटिव्स को देखना है, ना कि नेगेटिव्स को, और ये आपको इसी तरह हेल्प करता है। देखिए, जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो एक ही दिन एक्सरसाइज करके हमारे बॉडी फिट तो नहीं हो जाता है। उसी तरह gratitudejournaling को भी हमें कुछ वक्त देना पड़ता है। एक ही दिन gratitudejournaling करने से आपका पॉजिटिव माइंडसेट हो जाएगा ऐसा नहीं है। It takes time but it works for sure. Gratitudejournaling ही क्यों? क्योंकि ग्रैटिट्यूड जो है आप में सेल्फ पॉजिटिव टॉक्स डालता है और पॉजिटिव सेल्फ टॉक्स आपको आपके गोल को अचीव करने के लिए मोटिवेटेड रखता है, जो कि एसेंस है किसी भी एम को अचीव करने के लिए। gratitudejournaling बेसिकली तो बस अपनी ब्लेसिंग्स को लिखना ही है। ये सुनने में कितना बेसिक लगता है बट ये बहुत गहरा असर करता है। उसी तरह जैसे बचपन में जब आपको कोई आंसर याद नहीं हो रहा था तो आपकी टीचर ने आपको बोला कि इसे थ्री टाइम्स लिखो और आपको याद हो जाता है। आप ये भी कुछ ऐसा ही काम करता है। जब आप बार-बार अपने ब्लेसिंग्स, अपनी नेमतों का, अ, को लिखते हैं तो आपके माइंड को एक सिग्नल जाता है कि आपको अच्छी चीज़ों को देखना है, पॉजिटिव चीज़ों को देखना है। हो सकता है कि कुछ कहे कि मेरे लाइफ में कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है। अगर कुछ भी अच्छा नहीं चल रहा है तो भी आप एक गहरी सांस लीजिए, और अगर ये गहरी सांस लेने में आपको कोई दिक्कत नहीं आई है तो आपको शुक्र अदा करने के लिए बहुत बड़ी वजह है। क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनको आप हॉस्पिटल में जाके देखिए कि वो एक सांस खरीदने के लिए लाखों अदा कर रहे हैं, और फिर भी कुछ लोग तो अपने प्यारों को वापस पाने के लिए लाखों क्या करोड़ों देने को तैयार हैं, मगर वो एक सांस भी खरीद नहीं सकते हैं। ये काफ़ी बड़ी वजह है। जान है तो जहान है, लेकिन हम इसकी कदर ही नहीं कर पाते हैं।
एक छोटी सी इंसाइट मेरी स्टोरी पर मैंने कैसे gratitudejournalling करनी सीखी। मैं बचपन से ब्राइट स्टूडेंट थी, इसलिए शादी के बाद भी मुझमें कुछ एंथुजियाज्म था पढ़ने का और मैंने सोचा why not continue करते हैं। But it was not that easy of course, because अब मुझ पर और भी जिम्मेदारियाँ थीं and it became more difficult with two kids. और इस पे और डिफ़िकल्टी पे तड़का डालने के लिए I had a lot of shiftings. Yes, transfers and shiftings due to my husband's job. I moved to many cities, uh, I think so around 11 in 15 years. Uh, yes, I have moved to 11 cities in 15 years, and this, this is how I discovered gratitudejournaling. Gratitude follow करने का मतलब ये नहीं है आप अपनी एम्स हाई ना रखिए, आप बेशक अपने एम्स को हाई रखिए, बट आपको उस पूरा कैसे करना है, आप शुक्र अदा करते हुए पूरा करना चाहते हो या कुढ़ते हुए पूरा करना चाहते हो। मैंने इसे ट्राई किया है और देखा है पेन और पेपर में बहुत सब्र है, कम से कम इंसानों से ज़्यादा, क्योंकि आजकल शॉर्ट्स एंड रील्स का ज़माना है, कौन किसकी सुनना चाहता है, पर एक पेन और पेपर आपकी हमेशा सुनेगा। आप इसे जब भी लिखना स्टार्ट करें
जब आप रिलैक्स्ड हो और आप ऑफिस, स्कूल या कोई और काम में बिज़ी ना हो, इसीलिए इसके लिए सबसे बेस्ट टाइम होता है जब आप रात में सोने से पहले, क्योंकि आपको तभी कोई ऐसा अर्जेंसी नहीं होती है कहीं पहुंचना है या कुछ और अर्जेंट काम है, तो आप रिलैक्स्ड होते हो और उस वक्त ये बेस्ट टाइम है। देखिए, अपनी नेमतों का शुक्र अदा करना किसी इबादत से कम नहीं है। ताने तंज शिकायतों से अगर आप थक चुके हैं तो शुक्र को एक मौका दीजिए और शुक्र करते करते देखिए आपकी लाइफ कैसे पॉजिटिव होती है। मैं अपने जर्नल में पॉजिटिविटी के लिए और अपने आप को मोटिवेटेड रखने के लिए कुरान की आयतें लिखती हूँ जो ग्रेटफुलनेस पे बात करती हैं। जैसे अल्लाह ने कुरान में कहा है, if you are grateful I will give you more. और यही तो हम चाहते हैं ना, हम तो हमेशा और ज़्यादा और ज़्यादा अच्छा चाहते हैं। आप भी इसी तरह कोशिश कीजिए और देखिए। और अगर आपको आज का वीडियो पसंद आया है और आपको इससे कुछ भी सीखने मिला है तो प्लीज़ इसे लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइएगा। Thank you, bye bye.